गुड मॉर्निंग हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? और आपके अपने चैनल में आप सभी का स्वागत है। राम राम जी, कैसे हैं आप ज़रूर बताना। ये पाँच बजे की चाय बन रही है सुबह सुबह, कोई नहीं पीता है, हम दोनों ही पीते हैं। मैं भी नहीं पीती हूँ, सो जाती हूँ, पर ये बोलते मेरे साथ पी लिया करो। तो हम दोनों ने एक एक कप चाय पी, बच्चे सब सो रहे हैं। ये अब आप सोच रहे हो पीछे से इतनी बनियान गंदी क्यों है इनकी, क्योंकि सुबह सुबह इन्हों ये रात को गाड़ी में ऑयल डालना भूल गए थे, फिर सुबह उठे सबसे पहले ऑयल डाल के नीचे गाड़ी के नीचे लेट के ऑयल डालना होता है। मैंने बोला चेंज कर लो, पर लेट हो रहे तो फिर चले गए। भैया मेहनत जो करता है उसी को पता चलता है। ये चले गए, गेट बंद कर लिया है और बच्चे सो रहे हैं, बच्चों को नहीं उठाया। यहाँ पे दूध में से अभी मलाई निकालना स्टार्ट कर दिया, बच्चों को दूध दे देती हूँ एक एक गिलास। इन ये मतलब रोज़ तो नहीं लेते, मन होता है तो ले लेते हैं, नहीं तो नहीं। तो मैं सोच रही हूँ मलाई का घी निकाल दूँ। डेढ़ किलो दूध था तो चाय बन गई है और अभी बच्चों को चाय में डाल के दे देती हूँ और रात को आधा आधा गिलास, एक एक गिलास जो भी वो बच्चों को दे देती हूँ। तो सोच रही हूँ मलाई बच्चे निकाल निकाल के इधर उधर कर देते तो सब्जी मैंने बोला घी बना लूँगी। तो ऊपर ऊपर से काफ़ी मोटी मलाई आती है, फुल क्रीम वाला दूध होता है जो बत्तीस का आता है वही वाला है। कॉफ़ी देखो एक बार में इतनी मलाई निकली, काफ़ी ज़्यादा, अगर दस दिन भी जोड़ो तो आधा एक किलो से ऊपर जुड़ जाएगी। इस बार पहले मैं जोड़ती थी, फिर मैं सोचती हूँ मलाई निकाल दो, इनको दे देती। अभी ये इतनी मलाई निकली, ये इनको चीनी मिला के दे दूँगी। अगर ये नहीं खाएंगे तो मैं दो तीन दिन में मेरा एक आधे किलो जुड़ जाता है। पर अब सोचती हूँ ऐसे खाओ वैसे खाना ही नहीं को तो दे देती हूँ। अभी मना कर रहे तो घी जोड़ लूँगी।
बच्चे सब सो रहे हैं, चाय लेके आ गई हूँ। देखो बच्चे सब सो रहे हैं, बच्चों को चाय और दूध। मैंने बोला कैमरा ऑन कर लूँ, अब ठीक है। इतनी कंजूसी भी ठीक नहीं है, देख लो नोच पे अभी भी नहीं ले पाई हूँ, दो ढाई महीने हो गए हैं। आ जाओ चाय पी लो। सोना बाबू, सोना बाबू, वंशु उठो बाबू, लो चाय लो। सोना लो बाबू चाय। चलो तो चाय पी लेते हैं, फिर काम में लग जाते हैं। आज बच्चों का रिजल्ट है और रिजल्ट लेने जाना, स्कूटी में पेट्रोल नहीं है, पैदल पैदल जाना, बच्चे को नहीं लेके जाऊंगी, मैं ही अकेली चल जाऊँ, तो जल्दी जल्दी काम ख़त्म करना। पी ली? बहुत जल्दी चाय पीती है और लेट गए। कपड़े पहन लेना बेटा पूरे, ठीक है। चलो मैं चाय पीती, फिर मिलते हैं।
ये दूध की थैली रखी थी, चीनी ख़त्म हो गई थी, चीनी लेके आए तो दूध चीनी है ना थैलों, दूध की थैलियों पे चिपक गई थी। इनको धो के दूध खोलने के लिए रख दूँगी, जो कि मलाई निकल जाएगी। अभी मुझे सोचा है मैंने घी निकालूंगी तो फिर दूध को टाइम टू टाइम गर्म करते रहना है। यहाँ रात को मैंने बर्तन नहीं धोए थे, सर्दी जुकाम हो ही रही है नॉर्मली। आप लोग बोल रहे थे कितनी बार बताओ क्या, देखिए जो चीज़ होती है वो दिमाग पे आती ही आती है, हो जाता है।
तो यहाँ पे रात को बर्तन नहीं धोए थे, ज़्यादा नहीं थे, पाँच छः ही थे। उठी पहले स्लिप वगैरह पे कपड़ा मारा, फिर मैं बर्तन धोने लगी। ये बर्तन वर्तन धो के झाड़ू पोछा करके फिर खाने पीने में लग जाएँगे। और आज मुझे जाना है स्कूल, बच्चों के रिज़ल्ट वगैरह आएगा तो इसके लिए जल्दी जल्दी उठी थी, क्योंकि जितना जल्दी कर लेंगे उतना ही ठीक है, क्योंकि फिर आके मुझे वीडियो एडिट करनी पड़ती है, पेट्रोल है नहीं, ये दूर बहुत जाना है और भी कहीं मुझे जाना है, वंशु का अकाउंट वगैरह खुलवाना है तो वहाँ के लिए भी मतलब बहुत सारा काम है। एक डेढ़ घंटा तो लग ही जाएगा आ, कितना भी जल्दी कर लो नहीं हो पाता है। घर का बाहर का पाँच बजे से उठ के काम करना, हालाँकि थोड़ी बहुत देर इनके जाने के बाद बैठती भी हूँ, फ़ोन भी चलाती हूँ, तब भी मेरा मतलब दस बजे साढ़े दस बजे तक मेरा काम फ्री हो जाता है। फिर बच्चों के साथ टीवी वी या सिलाई का जो भी है वो कर लो अपना। दिन में अगर सो गई तो तो रात को नींद नहीं आती, पर एक दो दिन से तो सो जाती हूँ क्योंकि तबीयत थोड़ी सी ऐसी हो रही, मौसम भी ऐसे ही हो गए हैं। और अभी मोनिका की शादी बहुत जल्दी जल्दी नज़दीक आए जा रही है, वही सोचा विचारी में थे, कार्ड वगैरह छप गए हैं, मम्मी का फ़ोन आया। अभी माँ बाप को तो कितनी टेंशन होती है, आप लोगों को बताइए। तो आप लोग कौन कौन मोनिका की शादी के लिए एक्साइटमेंट हो मुझे ज़रूर बताना। सारी चीज़ें सालू की शादी की शेयर नहीं कर पाई थी क्योंकि करी तो वहाँ की भी पर, पर तेल ताई का नहीं कर पाई थी, हल्दी हल्दी का नहीं कर पाई थी, मैन होता है नदुआ वगैरह, हमारे यहाँ नदुआ डालते हैं और बहुत कुछ चीज़ें नहीं शेयर कर पाई। मोनिका के मैं सारा प्रॉपर सारा शेयर करूँगी और एक भी दिन वीडियो नहीं छोड़ूँगी जिससे वीडियो इकट्ठी हो जाती है, फिर वो पता नहीं चलती डबल डबल कब पड़ जाती है। कोशिश करूँगी डेली डालूँ और कंटिन्यू रखूँगी, जिस दिन एक दिन अगले दिन क्या हुआ था अगले दिन आप सभी को पता चल जाए, क्योंकि आप लोगों की बहुत ज़्यादा शिकायतें होती है। पर देखिए मैं ही वीडियो बनाने वाली, या काम कर लो वीडियो बना लो, तो सालों की शादी में दो दिन दो तीन दिन का गैप हो गया था, वीडियो नहीं डाल पाई क्योंकि काम था। यहाँ पे भी बहुत सारा काम है, देखिए फ़र्ज निभा लो, सब बोलेंगे कि वीडियो में लगी रहती, काम धंधा तो है नहीं, तो बुराई मिले तो क्या फ़ायदा। अपना भी काम देखो, सारा काम देखो, उसके बाद वो करो तो अच्छा लगता है। तो वही है, देखिए पूरे घर में झाड़ू लगाया, पूरे घर में पोछा लगाया, वंशु नहा लिए, वंशु पूजा पाठ में लग जाएँगी। पानी गर्म करने की कोई झंझट नहीं है, अभी तो गर्मी काफ़ी ज़्यादा हो गई है, तो ऐसे ऐसे ही बच्चे हम सब नहा लिए थे, बच्चों को नहला धुला के सारा तैयार करके तब ही मैं जाऊंगी, ऐसे नहीं जाऊंगी क्योंकि घर फैला हुआ हो, बच्चे ऐसे ही हो तो नहीं अच्छा लगा। घर से लेके बाहर तक झाड़ू पोछा रसोई का सारा कुछ करके नहा लूँगी, फिर बच्चों के खाने पीने का दूध दे दिया था चाय में डाल के, पर तब भी मोनिका यहाँ पे आ जाएगी, दो तीन तारीख को आ जाएगी। देखो नवरात्रि यहीं करेगी, तारीख का तो नहीं पता पर नवरात्रि यहीं होंगे। पूरे घर में देखिए कैसे कैसे पोछा लगा रही हूँ, थक पैरों में थक जाते ना तो ऐसे बैठ के पूरे घर में फिनाइल डाल के पोछा लगाया। छोटा है, हर बार कहती हूँ ना, तो पैर जल्दी छप जाते हैं।
और बच्चे भी छोटे ही हैं। वंशु बड़े पर जितने बड़े होते जा रहे उतनी ज़्यादा शैतानी करते हैं। आप लोगों ने नोटिस किया होगा, पर सभी की यही है। तो मैं जा रही हूँ नहाने के लिए, नहाने के बाद मिलूँगी और वंशु जा रही हैं पूजा करने के लिए। उनको नहला दिया है, सोना को भी मैंने नहला दिया। ये देखिए सोना वंशु जा रही है बाद तुलसी मैया पे जल चढ़ाने के लिए। तुलसी हमारी सूख गई है, मैं सोच रही हूँ वापस आके तब मैं करूँ। अब देखती हूँ आ गए तो लगवा दूँगी। आके बैंगन आलू की सब्ज़ी मैं छौंक दे रही हूँ, क्योंकि चावल बनाऊँगी, चावल के साथ बैंगन आलू की सब्ज़ी अच्छी लगेगी। चार पांच रोटियाँ आटा गूंदा हुआ रखा है, चार पांच रोटियाँ सेक दूँगी, घी लगा के बच्चे खा लेंगे। मुझे तो चावल ही खाने हैं, बच्चे भी खा लेंगे, आटा भी ख़त्म हो जाएगा, चावल भी हो जाएंगे। इधर मेरी ये देखिए गोभी आलू की सब्ज़ी भी रखी है थोड़ी सी, और उधर मेरी वो भी है, तो इससे हो गया था। इस सब्ज़ी को गर्म कर देंगे। और ये देखिए थोड़ी थोड़ी दोनों चीज़, और थोड़ी मेरी चटनी भी रखी हुई थी हरे धनिए की, जो मैंने सिल पे पीसी थी। मिक्सी में तो पिस नहीं पाती है, क्योंकि मिक्सी का नीचे का वो है ना, वो ख़राब हो गया है। कोई नहीं, बस सिल की पिसी हुई अच्छी लगती, पर ना उसमें बहुत टाइम <laughs> लग जाता है। यहाँ पे बैंगन आलू को छौंक दिया, लहसुन से मैंने छौंका, सूखी मिर्ची से, और ऊपर से मसाले डाल दिए। भरमा नहीं बनाए, कच्चे कच्चे थे, मैं रखे रखे सूख जाएंगे, पहले बैंगनों को ही ख़त्म करो। मुझे तो पसंद नहीं है इतने बैंगन, इनको ज़्यादा पसंद है। दो दो थैलियों में रिफाइंड रखी हुई है, इनको सोच रही हूँ पुरानी वाली जो गुजिया मैंने चनिया बनाई थी उसको यूज करी हूँ मैं, मिक्स ना करूँ, इनको अलग करूँ, इसलिए रिफाइंड थैलियों में थैलियों में रखी हुई। छोटे से एक वो डिब्बा बनाऊंगी स्टील का, उसमें करूँगी। वही सोची तो कढ़ाई में तो बहुत टाइम लगेगा साफ़ होने में। सब्जी में इसमें थोड़ा चटकने के बाद आधा सा गिलास पानी दे देंगे, और चावल के साथ बैंगन आलू अच्छे लगते हैं। रोटी दोनों चीज़ें ही मैंने तो कर ली थी, रोटी खाओ, सोना चावल नहीं खाती आपको पता ही है। टमाटर लिया, एक टमाटर डाल दिया, और मैंने अमचूर डाली थी, गरम मसाला भी डाला था बैंगन में। बैंगन थोड़े चटपटे और वैसे बने तभी अच्छे लगते। बैंगन डाल दिए, मैंने बताया ना पानी भी डालूंगी, थोड़ा पानी डाला, अभी बन रही है। यहाँ देखिए मैं रोटियाँ सेकती जा रही हूँ और बच्चों सबको घी लगा लगा के देती जा रही हूँ। चार पांच ही रोटियाँ सेकी थी, ज़्यादा नहीं सेकी थी क्योंकि लेट हो रहा था तो इस वजह से। और चावल बनाएंगे, गर्मा गर्म रोटी खाने का मज़ा ही अलग है। कर, करारी करारी रोटी मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, किसी को लगे ना लगे, सब बोलते दांत टूट जाएंगे, ये है वो है। तो सारा काम करने के बाद बॉडी लोशन वगैरह बच्चों के लगा देंगे, खुद के लगा के। अगर पेट्रोल होती तो तो दो मिनट तीन मिनट में ही निकल जाती, अभी आधे एक घंटे में निकलना होगा। सोना को देखिए बाल आल धो दिए हैं, अब मैंने गर्मी वाले कपड़े पहना दिए हैं। सोना को बंसु पहने तो सोना तो पहनेगी पहनेगी।
अपने बाल वगैरह बना के और स्कूल चली जाऊंगी। दूर है धूप और यहाँ पे सारे रास्ते वैसे हो रहे हैं ना, खुदे पड़े हैं तो थोड़ा सा वैसे। देखो साइड से ना बाहर का उजाला आ रहा है, इसलिए एकदम से फॉक्स दिख रहा है। अभी हमारे गैलरी में सीधी धूप आएगी सामने से, सनफेस सनफेस घर है ना, तो इस वजह से पूरी धूप उसी में आई। और कमरे में ना इतनी गर्मी होगी भाई, बहुत ज़्यादा गर्मी होगी। रसोई में खाना बनाने का मन नहीं करे, पर अब गर्मी हो चाहे पहले हम लोग सर्दी सर्दी करते थे, अब गर्मी हाय गर्मी हाय गर्मी। पर सर्दी ऐसे निकल गई, ऐसे ही गर्मी निकल जाई। मैंने फटाफट से ऐसे किया, दो मिनट में <clears throat> तैयार हो गई, गला भी बैठा है। नमक के पानी से मैं गरारे कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने बाल बना ली, दुपट्टे लूँगी। पर्स ऑल आउट ख़त्म हो गया, ऑल आउट लेके आना, मच्छर बहुत ज़्यादा है। बच्चों को तैयार कर दिया, खुद भी हो गई हूँ और थोड़ा बहुत तैयार, क्योंकि स्कूल में सब आते। वैसे सोचा था साड़ी पहन लूँ, पर पैदल जाना, साड़ी बहुत टाइम लगे, पेटीकोट ढूंढो, ब्लाउज ढूंढो, मैंने बोला रहने दो, ऐसे ही चल जाती। तो तैयार हो गई हूँ, बच्चों को कर ली, ये वाला ही मैंने सूट पहन लिया है। गेट ऊपर का, सीढ़ियों का गेट बंद करके जाऊँगी और नीचे का भी बंद करके जाऊँ, क्योंकि टेंशन रहती है। मैं बोलती हूँ पीछे से कोई मांगने वाला है, कोई भी आए, गेट नहीं खोलना है, खिड़की से देख लेना। देखिए कितना कुछ होता रहता है, मुझे बहुत ज़्यादा टेंशन रहती है, तो इस वजह से मैं जितना हो सकता है मना करके ही जाती हूँ। पर्स ले लिया, पैसे वगैरह ले लिए हैं, क्योंकि उधर से ऑल आउट लेके आना है। ऑल आउट के बिना तो रात में मच्छर बहुत ज़्यादा बैंड बजाते हैं। अच्छा यहाँ पे देखिए चावल बनने के लिए रख रही हूँ, क्योंकि बैंगन आलू के साथ चावल ज़्यादा अच्छे लगते हैं, तो इस वजह से मैंने बोला चावल बना लूँ थोड़े से ही, और ना कुकर में नहीं बना रही हूँ, इसमें ही बना रही हूँ। तो स्कूल से मैं आ गई हूँ, कैसा रिजल्ट आया क्या आया आप लोगों को बताते हैं। बहुत ज़्यादा उम्मीदें होती है ना, तो बच्चे ऐसे ही करते हैं, बच्चों को लगता है हम बहुत अच्छा करते हैं, पर आजकल की देखिए पढ़ाई कितनी ज़्यादा महंगी है, प्राइवेट स्कूलों में बहुत ज़्यादा हो जाता है, छोटी छोटी चीज़ें हर कहीं कुछ कहीं कुछ लगा ही रहता है, फिर पढ़ाई। तो यहाँ पे चलिए अभी आप लोगों को दिखाई देंगे कैसा क्या है। इधर मैंने चावल बनने के लिए रख दिए है, सारा घर साफ़ सुथरा है, बस आके आप लोगों से थोड़ी बहुत बातें करनी है और कुछ भी नहीं। आके आधे घंटा बैठूंगी बाहर, सबको बताया और सेवेंटी वन परसेंट वंशु का बनाया, आप लोगों को बता दूँ, आप लोग पूछेंगे। अब आप लोग बताना कैसा क्या है जो भी है। इस बिजली वाले चूल्हे पे ही बना, आप लोग बोल रहे थे बिजली वाला चूल्हा कहाँ से, ऑफलाइन यही वाला चूल्हा ना बाईस सौ रुपये का मिल रहा है। आ, मैं गई थी होली का सामान लेने के लिए तब पूछा था। पिछला वाला चूल्हा जो ख़राब है ना वो भी सही हो जाएगा, तो उसको मैं सही कराऊंगी। बोल रहे वो होली के बाद, तो अब देखो कभी जाती हूँ, दो तीन सौ रुपये लगेंगे, उसको सही करा लूँगी। ये देखिए ऑलमोस्ट चावल हमारे बनने पे आ गए, थोड़ी बहुत कसर रह गई, बहुत जल्दी बनते हैं इसमें भी, गैस बच जाती है और बिल तो हमारे यहाँ दो सौ रीडिंग हमारी ख़त्म ही नहीं हो पाती।
बच्चों का रिजल्ट लेके आ गई हूँ। सोना का गुड़ आया है ना सोना?
मेरे में very good very good very good आया है।
इस बहुत खुश होने की बात होगी, थर्ड आई हो।
मेरे पास तीन गुड आए हैं।
देख रहे हो? फ़र्स्ट आती थी कहाँ थर्ड आई है और वो रही वेरी गुड वेरी वो तो सबके में लिख देते हैं। बताना।
लास्ट वाले के में नहीं लिखते।
क्यों नहीं? जो उम्मीद होती है वो नहीं होता और खुश और हो रही हैं। चलो तो वीडियो को करती हूँ एंड चावल बनने के लिए रख दिए मुझे थोड़े कपड़े धोने और पैर देखो, पैर कितने गंदे हो रहे थक गई, पैदल पैदल गई थी, पेट्रोल थी नहीं स्कूटी में तो इस वजह से और देख रहे हैं इसका दूसरे स्कूल में एडमिशन कराएँगे, पर पता नहीं ट्राई कर रहे हैं, सिक्स में आ गई है तो इस वजह से। सोना का तो हो जाएगा इजीली, वंशु का थोड़ा सा दिक्कत है। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, बाय बाय। और थक गई बहुत ज़्यादा, पैर चलते नहीं है ना पैदल, पैर धोने के लिए जा रही पहले मैंने बोला थक, भूख लग गई है, काफ़ी टाइम हो गया, साढ़े ग्यारह हो गए हैं, तो मैंने बोला पहले इनके लिए बना दूँ। चलो, और एक तारीख से स्कूल खोलेंगे। कॉपी किताबों की कह रही थी मैडम, मैंने बोला अभी तो नहीं, अभी तो हम लोग शादी में जा रहे हैं, बाद का बाद में देखेंगे। शायद फालतू में लेके रख लो, दूसरे स्कूल में एडमिशन करा दिया तो यहाँ का दस पंद्रह हज़ार रुपये बेकार जाए, तो इस वजह से। तो चलिए बाय।